हेलो फ्रेंड्स नमस्कार मैं प्रेंग का स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके इपने चैनल टारी टीचर जो में दोस्तों आज हम आपको यूपिटेट से सम्मंदित जो मनुविज्ञान के कोशिन पूछे जाते हैं जो आपके मनुविज्ञानिक रहे हैं और जो भी उनके सिधान्त रहे हैं उनसे रिलेटेट बहुत सारे कोशिन आपके इस वीडियो में कबर होने वाले हैं क्योंकि दोस्तों ये आपका मनुविज्ञान का बेस है अगर ये सारी चीजे आपको थोड़ी भी पता है तो उनसे रिलेटेड जो भी उनके दिये हुए सिधान्त उनके विशे में आप आसानी से जान पाएंगे तो दोस्तों आज हम सुरू करेंगे सिच्छा मनो विज्ञान के 120 महत्तुपूर सिधान्त और जिसके जो प्रतिपादक रहे हैं और जो भी उनके जनक रहे हैं एक तरह से कह सक और जो भी उनके विशे में हम देखेंगे तो दोस्तों चलिए सुरू करते हैं यहाँ पे प्रतिपादक तो दोस्तों इसमें देखे पहले हैं यहाँ पे मिलियम जेमस तो विलियम जेमस नहीं से जुड़े जो भी महत्वपूर तथिया उसके विसे में हम देखेंगे दोस्तों मनोविज्ञान का जनक कहा जाता है विलियम जेम्स को आधुनिंग मनोविज्ञान के जनक भी विलियम जेम्स है और प्रकारियवाद संप्रदाय के जनक भी विलियम जेम्स है और आत्म संप्रत्य की अधारडा भी विलियम जेम्स ने दिये तो दोस्तों यहाँ पर हम आपको एक साथ है एक ही परसन से जुड़े जो भी महत्पूर मनोविज्यानिक के तथे हैं वो हम आपके लिए लेकर आए हैं क्योंकि यह सारी चीजे आपको एक जगह नहीं मिलती है आपको अलग-अलग बुक में देखना पड़ता है तो यहाँ पर यह सारी चीजे आपको मेहनत करने के आउसकता बिलकुल नहीं है यहाँ पर यह सारी चीजे मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बस आपको आउसकता है तो किवल पढ़ने और समझने की तो दोस्तों यहाँ विलियम जेम्स ने क्या-क्या उनसे जुड़े जो भी महत्वपूर तत्य है आपे मनोविज्ञान के जनक है विलियम जेम्स प्रकारिवा संप्रदाय के जनक है विलियम जेम्स और आत्म संप्रत्य की ओधारा भी विलियम जेम्स ने दी है क्लियर तो अब विलियम जेम्स स सम्मंदित यहाँ पर आपकी यह चारो तत्थे बहुत ही महत्वपूर इनको आप लंड का लिजेगा नेक्स्ट हम चलते हैं थांडाइक दोस्तों यहाँ पर देखें थांडाइक से रिलेटर जितने भी महत्वपूर तत्थे हैं वो यहाँ पर सिधान्त उन्होंने जितने भ वाद का सिध्धान्त भी थांडाइक ने दिया था उद्धीपन अनुक्रिया का सिध्धान्त भी थांडाइक ने दिया था और दोस्तों S और थियोरी के जन्दाता भी थांडाइक हैं अधिगम का बंध सिध्धान्त भी थांडाइक ने दिया था संबंध वाद का सिध्धान थांडाइक ने दिया था और यहां पर हम देखेंगे देखे प्रसिचण अंत्रड का सर्वसम अवियो का सिधान्थ भी थांडाइक ने दिया और बहुखंड बुद्धी का सिधान्थ भी थांडाइक ने दिया तो दोस्तों ये सारे बहुत ही मातपूर तथे हैं इनको आप करने की कोशिस करिएगा क्योंकि दोस्तों ऐसे ही कोशिन पूछता है कि बवखंड वुद्धि का सिधान्त किस ने दिया तो उसमें आपको जब ये किस समनित है तब ही आप सही कर पाएंगे तो दोस्तों इसके लिए आपको ये पूरा थांडाइक का दिया हुआ जितना भी स सिधान्त यह सारा आपको याद होना चाहिए क्लियर तो यह हम आपके लिए पूरा एक साथ ले करके आए हैं अब हम देखें यहाँ पर विने से समंदित क्या क्या महतपूर तत्य हैं तो दोस्तों देखें विने साइमन बुद्धी लब्दी परिक्षड यह समंदित आपका बिने और साइमन से और यहाँ पर देखें बुद्धी परिच्छडों के जन्दाता भी बिने कहे जाते हैं और एक खंड बुद्धी का सिधान्त किसने दिया बिने ने दिया तो दोस्तों यहाँ पर देखें एक खंड बुद्धी का सिधान्त किसका है बिने का है और बहु även चलिए यह विलोग को पढ़ें पहले हम लोग पढ़ें एक खंड बुद्धी का सिधान्त, बीने और अब हम देख रहे हैं, दो खंड बुद्धी का सिधानत यह आपके हैं Spearman, तीन खंड बुद्धी का सिधानत भी Spearman है, तो दोसों यही आपको थोड़ा सा अपने दिमाग में यह सारी चीज़े बैठानी की जोरत है, कि यह सारी चीज़े कनफर्म रहे हैं आपको, कि कभ एक खंड बुद्धी का सिध्धान्त बिने, दो खंड बुद्धी का सिध्धान्त इस्पियर मैन, तीन खंड बुद्धी का सिध्धान्त इस्पियर मैन, अब आप देखें यहाँ पर सामानियों विशिष्ट तत्तों के सिध्धान्त के प्रतिबादक को नहीं यह भी स्पिय आग में ऐसा नहीं कि एक दिन में आपको ये सारी चीज़े याद होने वाली हैं जब आप रोज कुछ लोगों को किवल दोहराते जाएंगे दोहराते जाएंगे तो एक दिन ऐसा आएगा कि आपको ये सारे सिधान्त लेंड रहेंगे और इनसे जो भी आपके मनोविज्ञान में कोश्चिन पूछे जाएंगे वो आप बिलकुल सही करके आएंगे तो चलिए देखते हैं आगे यहाँ पर देखिए नमबर फाइब पर हैं गिल फोर्ड तो दोस्तों गिल फोर्ड के कौन कौन से सिधान था त्री आयाम बुद्धी का सिधान्त और बुद्धी सनरचन का सिधान्त किस ने दिया गिल फोर्ड में गिल फोर्ड ने क्लियर अब हम चलते हैं यहाँ पर नमबर शिक्स की तरफ थर्ष्टन तो दोस्तों थर्ष्टन से समनित कौन कौन से सिधान्त हैं समूख खंड का सिधान्त थर्ष्टन यूग में तुलनात्वन नेड़ए तो दोस्तों यहां पर देखें यह सारी चीज़ें जब हमें याद करनी थी तो हमें भी थोड़ा सा अटपटा लगता था क्योंकि दोस्तों सबके लिए थोड़ी से मुश्किल होती है लेकिन यहां पर देखें आप वर्स पकड़ने की कोशिस करिया कि युग में तुलनात्म युग में तुलनात्मक और किसी भी मनोवज्यानिक से लेटर नहीं यह क्यों रेटर थर्ष्टन से तो इस तरह से आप याद करिएगा युग तुलनात्मक निरड़य विधी के प्रतिपादक समुखंड बुद्धी थर्ष्टन क्रमबध अंतराल थर्ष्टन समद्रिष् समंदित है अपने माइंड को इस वर्ष्ट के साथ कनेक्ट करने की कोशिस करिएगा कि किस तरह से हम याद करें कि मुझे याद हो जाए क्लियर अब हम चलते हैं यहाँ पर देखें थामसन न्यादर्स या प्रतिदर्स वर्ग घटक बुद्धी का सिधन्त वर्ग घटक न् और प्रतिदर्स तो यहाँ से यह वर्ड आप पकड़िएगा न्यादर्स प्रतिदर्स और वर्ग घटक तो यह आपका हो जाएगा थामसन क्लियर तो यह जब वर्ड से आप याद करने की कनेक्ट करने की कोशिस करेंगे तो साथ आपको नहीं भूलेगा न्यादर्स प्रत योम बर्णन ये पदानु क्रमिक क्रमिक महत्व बुद्धी का सिधान बर्ट योम बर्णन ने क्या दिया था पदानु क्रमिक यानि कि क्रमिक महत्व बुद्धी का सिधान किस ने दिया था बर्ट योम बर्णन ने ये नाम आप याद रखिएगा क्लियर क्योंकि दोस्तों आपको या फिर आपको चार उपसन देगा उसमें ये पूछेगा कि ये क्रमिक महात्यों का सिधान संबन दित है तो आपको जब याद रहेगा तभी आपको एक नंबर बहुत आसानी से मिल जाएगा तो दोस्तों अब हम देखते हैं आर बी केटल तरल यो ठोस बुद्धी का सिधान तरल ठोस बुद्धी का सिधान तरल ठोस तरल यानि कि क्या हो सकता है पानी हो सकता है ठोस भी पानी ही हो सकता है जो वर्प के रूप में परिवर्तित हो जाता है तो इस तरह से आप याद करे तरल ठोस कौन है और भी केटल केटल में जब हम पानी रखेंगे तो वो अगर उसको हम हीट करेंगे तो वो गरम होगा क्लियर तो यानि कि तरल है और फिर जब उसको हम फ्रिज में रखेंगे तो वो ठोस यानि कि बर्फ में परिवर्तित हो जाएगा तो इस तरह से आप चनल को सब्सक्राइब भी कर लिजिए और यहां पर हम आगे देखते हैं नमबर 10 पर हैं हैब बुद्धी का और खा तो आप याद क्या करेंगे कख कख बुद्धी कख समझत है हैब से अब हम चलते हैं यहां पर नमबर 11 पर इस्टर्ण योम जांसन बुद्धी इकाय का सिधान किस ने दिया था इस्टर्ण योम जांसन ने clear यहां पर दोस्तों आज आपके सारे जितने भी सिधान थे वो क्लियर होने वाले हैं तो आप वीडियो में बने रहे हैं क्योंकि दोस्तों ये जो आपके सिधान से related question आते हैं ये बहुत confusion create करते हैं क्योंकि एक तो सिधानत है ने बहुत सारे सिधानत है तो इससे related जो भी आपके मनोवज्यानिक है उनसे related जो भी सिधानत है वो थोड़ा सा याद करने में आपको difficulty होगी तो आप जब एक साथ इतने सिधान तो आपको मिलना है और इतने उसके मनोवज्यानिक मिलना है तो एक तरह से आपको सारे एक साथ रहने की विज़ा से आप रोज रोज इसको आप रफ कौपी में नोट कर लीजेगा और इसको रोज आप लर्ण करने की कोशिस करिये जब पढ़ेंगे तो आपको याद हो जाएगा clear यहाँ पे दिकिए नमबर 12 पर है विलियम इस्टर्ण विलियम इस्टर्ण समझदी था बुद्धी लब्दी ज्याद करने के सूत्र के प्रतिपादक रहे हैं तो दोस्तों विलियम इस्टर्ण को जब भी बुद्धी लब्दी का सूत्र आएगा आपके दिमाग में तो आप यह इनको याद रखेंगे विलियम इस्टर्ण किसे समझदी था बुद्धी लब्दी ज्याद करने के सूत्र के प्रतिपादक रहे हैं अब हम चलते हैं आप देखें विलियम उन्ट यह संरचनावाद संप्रदाय के जनक रहे हैं और प्रियोगात्मक मनोविज्यान के जनक भी विलियम उन्ट हैं यह मनोविज्यान के जनक आपको बहुत बार देखने को मिलेगा तो आप confusion ना होए यहाँ पर बात किसकी और यह प्रियोगात्मक मनोविज्ञान के जनक है विलियम उन्ट अब हम चलते कोश्च यहाँ पर देखिए आपका point number 14 जीन पियाजे जिनको इंग्लिस में पाइगेट भी लिखा होता है दोस्तों जो हम लोग सुरू सुरू में लर्ण करना सुरू किया था हम लोग ओरे मनोविज्ञान तो अक्सर confusion होता है ना पाइगेट कहीं पियाजे लिखा रहा था तो कहीं पाइगेट तो confusion होता था तो देर देर जब आप पढ़ना start करते हैं सुरू सुरू की बात उता रहा तो दोस्तों जीन पियाजे कि यह हैं आपके विकास आत्मग मनोविज्ञान के प्रतिपादक हैं यह और संक्रियात्मग विकास का सिध्धान्त भी इन्होंने दिया था और दोस्तों जो आप पढ़ेंगे डिटेल में तो इनकी जो अलग-अलग बालकों की अवस्था हैं जून दियर जानित गामक अवस्था पूर्ष संक्रियात्म विकास तो यह जो अवस्था हैं यह इन्होंने दी और इनकी इन्हों आते और इससे समन्धित वह इंगे मनते हैं वह बहुत ही जड़ा इंपोर्टेंट होते हैं चाहे आपके टेट की तयारी के लिए वह या फि या फिर यूपी टेट दें दोस्तों क्योंकि आपका कोई भी टेट का एक्जाम आपके लिए एक तरह से कह सकते हम कि आपका जो concept है वो clear होना चाहिए अगर आपका concept clear है तो आप कहीं से भी कुछ भी question पूछे तो आप आसानी से उसका उत्तर दे सकते हैं clear अब हम चलते हैं यहाँ पर देखें नंबर 15 है विलियम मैग डूगल तो दोस्तों जहां पर भी आपको मैग डूगल मिलेगा वो सम्मनित होंगे मोल प्रवितियों के सिधान्त से तो मोल प्रवितियों के सिधान्त के जनमदाता भी यह कह रहते हैं और हार्मिक का सिधान्त त याद रखनी हैं, पोपोलोजी इस तरह से आप पर, जब मनोलविञ्ञान की परिभासा देखते हैं, तो मनोलविज्ञान को क्या क्या किया कहा था, इसके विशाय में, आप डिटेल में अध्यन करेंगे यहाँ पर देखे पॉम्पलोजी ने क्या का था कि मनमस्तिस का विज्ञान है अब यहाँ पर देखे 17 पर है स्किनर स्किनर भी बहुत ही महत्वड मनमस्तिस का विज्ञान है क्रिया प्रसूत का अनबंध का सिध्धानत इनों ने दिया था और सक्री अनबंधन का सिध्धानत भी इनों ने दिया था तो दोस्तों यह दोनों सिध्धानत आपको कहीं भी पूछे तो यह आप स्किनर से समझेगा यहां देखे इवान पेट्रुविच पावलब तो दोस्तों यहां पर इनों ने जो सोध किया था वो कुट्टे पर किया था तो अनुकूलित अनुक्रिया का सिध्धान्त यह समदित है पावलब से और समंद प्रत्यावर्तन का सिधान्त भी पाउलब से समंदित है और सास्त्री अनबंद का सिधान्त भी पाउलब से समंदित है और प्रत्यस्थापक का सिधान्त भी पाउलब से समंदित है तो दोस्तों यह जो सिधान्त है यह आप भूलिएगा ने इसको याद करने की कोश करिएगा clear अब यहां पर देखिए दोस्तों यह जो चीजे आप पढ़ रहे हैं यह आपके क्यों टेट में काम आने वाली नहीं है यह आपके टेट सुपर टेट के वी एस इस तरह की जितने भी एकजाम होते हैं टीचर्स के लिए उन सब में यह सारी चीजे पूछी जाती है तो यह पर एक बार याद कर ले रहे हैं तो यह आपके बहुत सारी एकजाम में काम आने वाली हैं तो यहां पर देखिए 19 पर है CL हल कहीं पर CH हल होता है तो आप देख लिजेगा नाम यहां पर देखिए प्रबलन यानि कि पुनरबलन का सिद्धान किस ने दिया था हल ने और विवस्तित विवहार का सिद्धान भी हल ने दिया था और सबली कड़ का सिद्धान भी हल ने दिया था और संपोसक का सिद्धान भी हल ने दिया था और चालक अंतरनोध प्रडोध का सिद्धान भी हल ने दिया था दोस्तों अंतरनोध और प्रडोध यह अक्सर हैं यहां पर देखिए कोहलर वर्दिमर तो सूज अंतरद्रिष्टि का सिध्धान्त होगा वह कोहलर और मर्वर्दिमर से और गेश्टाल्ट वाद्सम्रदाय के जनक कोफ़ा तो दोस्तों गेश्टाल्डवाद में कोहलर मर्दिमर कोफ़ा यही तीन आते हैं clear अब हम चलते हैं यहाँ पर 22 पर 11 छेत्रिय सिधान्त किस ने दिया था तल रूप का सिधान्त 11 और समुगसिलता संप्रत्य के प्रतिपादक भी 11 है तो दोस्तों यहाँ पर छेत्रिय तल रूप और समुगसिलता का संप्रत्य के प्रतिपादक रहे हैं 11 यहाँ पर देखे 23 गुत्री समीप पर संबंधवाद का सिधान दिया था नमबर 24 पर देखे टॉलमेन साइन चिन का सिधान्त और संभावना सिधान्त के प्रतिपादक साइन चिन और संभावना सिधान्त के प्रतिपादक रहे हैं टॉलमेन अब यहाँ पर देखे 25 पर डेविड आसुवेल अग्रिम संगटक प्रतिमान के प्रतिबादक रहे हैं डेविड आसुवेल और 26 पर बयोहार्फ बहसाई साप पेच्छता प्रकल्पना के प्रतिबादक रहे हैं बयोहार्फ अब हम चलते हैं यहाँ पर 27 पर देखे जोहन वी वार्षन मनुवीग्यान के बयोहारवादी संपरदाय के जनकर जोहन वार्षन क्या है 29 पर Albert Bandura अधिगम यहाँ पर दिखिए सामाजिक अधिगम सिधान्त के प्रतिबादक सामाजिक अधिगम सामाजिक अधिगम जहां पर बात आएगी सामाज के अधिगम की जहां पर बात आएगी वहाँ पर कौन होगा Albert Bandura clear तो आप जो word है उसको connect करने की कोशिस करिए अपने जो भी मनुवी वैज्ञानिक है उनसे clear अब हम चलते हैं यहाँ पर 30 पर है देखे गेने ये समन्दित है अधिगम सौपानकी के प्रतिपादक रहे हैं गेने और Stanley Hall पुन्रावृति का सिध्धान दिया था इन्होंने 31 पर अब हम चलते हैं यहाँ पर 32 पर Ericsson विकास के सामाजिक प्रवर्तक रहे है Ericsson यहाँ पर शा होना चाहिए clear अब हम चलते हैं यहाँ पर 33 पर जान डीवी दोस्तों जान डीवी यहाँ पर प्रोजेक्ट प्रवाली से करके सीखने का सिध्धան इन्होंने दीया था यानि कि प्रोजेक्ट प्रवाली किससे समन्दित है Jew बस आप यह समझ यह अब यहां पे देखे 33 पर है अधिगम मनोविज्ञान के जनक कह जाते हैं अधिगम मनोविज्ञान के जनक यहां पे देखे 33 पर जोरोम ब्रूनर अधिगम अवस्थाओं के प्रतिपादक अधिगम अवस्था जहां पर आएगी वहाँ पर कौन होगा जोरों ब्रूनर clear और सनरचनात्म का अधिगम का सिधान्थ भी जोरों ब्रूनर ने दिया था यहाँ पर दिखें C-H-Z समानी करण का सिधान समानी करण का सिधान C-H-Z ने दिया अब यहां पे देखिए भगले 37 पे अधिगम अंत्रड का मुल्यों का विज्ञान का सिध्धान्त यह किस ने दिया बगले ने चौमोस्की भासा विकास जहां पे भासा से समंदित आएगा सिधान्त वो किसका होगा चौमोस्की का clear यह देखिए मैसलो मांग पूर्ती और सक्ता पदानुकरम का सिधान्त किसे समंदित है और आत्म ज्यान का सिधान्त भी मैसलों से समन्दित है यहाँ पे देखें डेविड सी मैकलियंड यह उपलबदी अप्रेडा का सिधान से समन्दित है अब देखें 41 पर है बोल्स वा काफ मैन यह प्रोसान का सिधान से समन्दित है प्रोसान का सिधान बोल्स वा काफ मैन अब यहाँ पर देखें, forty two पर है आपका, all port, seal good विसेशक, सिधान्त के प्रतिपादक रहें, seal good यहाँ पर जहां पर भी आयगा seal good, यह ब्यक्तितु से समन्दित है, तो यह समन्दित हो जाएगा, all port से क्लियर अब यहां पर देखे 43 पर हेंडरी मुरे ब्यक्तितुमापन का सिधान ब्यक्तितुमापन के मांग का सिधान दिया हेंडरी मुरे ने अब यहां पर देखें मोरगन वा मुरे हैं कथानक बोध परिछड विदिके प्रतिपादक कथानक बोध परिछड और प्रसांग यहां पर आप ध्यान देंगे टैट किसे समंदित है यह टैट समंदित है मोरगन वा मुरे से और यहां पर कैट समंदित है लियोपोर्ड बैलक से यहां पर देखें पॉइंट नबर 46 है आपका हर्मन रोर्षा हर्मन रोर्षा यानि कि स्याई धबा परिच्छड रोर्षा स्याई धबा परिच्छड आई बीटी विदी के प्रतिपादक हर्मन रोर्षा रोर्षा स्याई धबा परिच्छड आई बीटी विदी के प्रतिपा है पायनियों टेंड़लर तो दोस्तों यहां पर सीटी यहां पर सीटी जहां पर आएगा वह पायनियों टेंड़लर कौन है आज सी विदी के प्रतिपादक है clear यहां पर दिखे 48-48 पर हापका में यों और दोस्तों यहां पर देखे फ्रोवेल खेर प्रडाली के जंदाता कहे जाते हैं और किंडर गार्टन यानि की बालो द्यान विदी के प्रतिपादक भी कहे जाते हैं तो दोस्तों अगर आपने बीड या बीटी से कुछ भी किया हो तो यह सारी चीज़े आप लोगों ने पढ़ी होगी फ्रोवेल किंडर गार्टन बालो द्यान विदी के प्रतिपादक रहे हैं और यहां पर देखे सिग्मंड फ्रायड यह मनो विसलेशर विदी के जंदाता माने जाता हैं फिप्टीवन पर देखे विदी के प्रतिपादक हैं किलपैट्रिक और यहां पर देखे फिप्टीटू पर एडवर्ट्स वा किलपैट्रिक और यहां पर देखे ओविदी के प्रतिपादक रहे हैं इनके नाम से ही है ये इनके प्रतिपादक रहे हैं और यहाँ पर देखिए कारलेटन विनेटिका इकाई यहाँ पर देखिए विनेटिका इकाई विदिके प्रतिपादक रहे हैं कारलेटन क्लियर अब यहाँ पर देखिए हुडिस्टिक बधी जहाँ पर आएगा हुरिस्टिक आर्मस्टिक पर जे एल मोरेनो समाज मिति बधी के प्रतिपादग 59 लिकट योगनिर्धारड विदी के पधिपादक योगनिर्धारड 60 गाटमेन इस केलो ग्राम विदी के प्रतिपादक शुगुड बिवेद साब्दिक विदी के प्रतिपादक clear यहाँ पे दिखिया फ्रांसिस गालटन स्वतंद्र सब्द साहचर तर्चर परिछड विदी के प्रतिपादक रहे हैं और टर्मन स्टेनफोर्ड विने स्किल परिछड के प्रतिपादक कौन रहे हैं टर्मन और S.D.Portius Portius हैं भूर विरुया परिछड के प्रतिपादक रहे हैं clear क्लियर इनके नाम से देखे इस परिक्षड का नाम है क्लियर 65 पर देखे डी वैसलवर यह डी वैसलवर है वैसलर वैल्यू बुद्धी परिक्षड के प्रतिपादक क्लियर यहां पर देखे यहां पर पॉइंट नबर 66 आर्थर एस ओटिस आर्मी अलफा परिक्षड के प्रत प्रतिपादक तो दोस्तों यहां पे आर्थर S.O.T. से आर्मी अलफा परिचड आर्मी बीटा परिचड दोनों के प्रतिपादक रहे हैं अब हम चलते हैं यहां पर देखें पॉइंट नंबर 67 पर C.H. राइस हिंदुस्तानी विने क्रिया परिचड के प्रतिपादक रहे है J. Munro प्राट्मिक वरिचड परिचड के प्रतिपादक रहे हैं और यहां पर देखें सीजर लंबरासो बाल अपराद विज्ञान के जनक कह जाते हैं क्लियर और मैंडल मैंडल है बंससूत्र के नियम के प्रतिपादक मैंडल के आवर्थ साड़ी के बारे में आप लोगों सुना होगा अब यहां पर देखें 71 लुई ब्रेल ब्रेल रिपी के प्रतिपादक रहे हैं क्लियर 72 पर एलेकजंडर बैन सहचर सिधान्त के प्रतिपादक रहे हैं और 73 है हरलो सीखने के लिए सीखना सिधान्त के प्रतिपादक सीखने के लिए सीखना यह सिधान्त के प्र और दोस्तों यहाँ पर 74 है आपका सेल्डन सरीर रचना का सिधान्त किस ने दिया था सेल्डन ने और गोल्ड इस्टीन तो दोस्तों गोल्ड इस्टीन ने व्यक्तित्व मापन के जियो सिधान्त के प्रतिपादक रहे हैं तो यह आपका आज यहाँ पर आपके जितने भी इस तरह के प्रतिपादक और जितने भी सिधान्त हैं और जो भी मनोवग्यानिक उससे समझनेते हैं उन सब के बारे में आज हमने आपको डेटेल से बताया है तो दोस्तों इससे ज़्यादा आपको कहीं से भी कोश्चन बहु पूछता है तो अगर आप यह सारे सिधान्त और यह सारे मनोवग्यानिकों के अगर आप याद हैं तो आप आराम से इसमें बहुत ही अच्छे माक्स गेन कर सकते हैं क्योंकि दोस्तों अभी तो आपको नाम याद कर रहा हैं जब आपको नाम और उनसे डिलेटेट जो भी स पढ़ेंगे तो यह सारे आपके जो सिधान्त आप अभी याद कर रहा हैं तो आपको बहुत ही जल अच्छे से याद हो जाएंगे तो आसा करती हूं कि यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो दोस्तों वीडियो को लाइक करके और अपने दोस्तों के साथ सेर करके और अगर आप चैनल पढ़ेंगे तो प्ले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लिजेगा और वेल आइकन बटन को जरूर प्रस कर लिजेगा जिससे हमारे सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके और इसी तरह से आप अपनी मेहनत में जुट जाएए अपना ध्या जैहिन